नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल इन्फो Plug में आपका स्वागत है। हमारे इस चैनल पर आपको मिलती है आयुर्वेदिक की जानकारी, घरेलू उपचार, चाहे वह त्वचा से संबंधित हो या फिर स्वास्थ्य। आज हम बात करेंगे मुल्तानी मिट्टी की। मुल्तानी मिट्टी को त्वचा के लिए इस्तेमाल करने के कुछ तरीके हैं। ये हैं। एक, Multani mitti face pack. Multani mitti को गुलाब जल या दूध के साथ मिलाकर एक पेस्ट बनाएं। इसे अपने चेहरे पर लगाएं और सूखने तक रखें। फिर गुनगुने पानी से धो लें। यह त्वचा के तेल को नियंत्रित करता है और चमकदार त्वचा देता है। दो, मुल्तानी मिट्टी और नींबू फेस पैक। मुल्तानी मिट्टी में नींबू का रस मिलाएं और फेस पर लगाएं। पंद्रह से बीस मिनट बाद धो लें। यह त्वचा के रंग को निखारेगा और मुहासों को कम करेगा। तीन, मुल्तानी मिट्टी स्क्रब। मुल्तानी मिट्टी में शहद और दही मिलाकर फेस पर मसाज करें। इससे त्वचा की मृदुता बढ़ेगी और डेड skin को हटाएगा। चार, मुल्तानी मिट्टी और नीम फेस पैक। मुल्तानी मिट्टी में नीम का पेस्ट मिलाएं और फेस पर लगाएं। बीस मिनट बाद धो लें। यह त्वचा के मुहासों को कम करता है और त्वचा को स्वस्थ बनाए रखता है। पाँच, मुल्तानी मिट्टी मास्क को बनाने का तरीका। आधा कप मुल्तानी मिट्टी को पानी में भिगोकर पंद्रह मिनट रखें। फिर इसमें एक छोटी चम्मच नींबू का रस और एक छोटी चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण को अपने चेहरे पर लगाएं और पंद्रह से बीस मिनट के बाद गुनगुने पानी से धो लें। मुल्तानी मिट्टी के कई लाभ होते हैं जो निम्नलिखित हैं। एक, त्वचा के लिए साफ करना। मुल्तानी मिट्टी में मौजूद प्राकृतिक धातु और खनिज तत्व त्वचा को गहरी साफी प्रदान करते हैं, जिससे मुहासे, दाग धब्बे और अन्य त्वचा समस्याओं को कम किया जा सकता है। दो, त्वचा के लिए रंग सुधारना। मुल्तानी मिट्टी रंग को निखारती है और त्वचा को चमकदार बनाती है। इसका नियमित इस्तेमाल करने से त्वचा का रंग सुंदर और गोरा बना रहता है। तीन। त्वचा की तैलीयता को कम करना। मुल्तानी मिट्टी त्वचा की अतिरिक्त तैलीयता को शांत करती है और मासिक धारा को नियंत्रित करने में मदद करती है। चार। त्वचा की स्थिरता और उपकारिता को बढ़ाना। मुल्तानी मिट्टी त्वचा की स्थिरता को बढ़ाती है और उसे उपकारिता और स्वच्छता प्रदान करती है। पाँच। झाइयों और दाग धब्बों को हटाना। मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल झाइयों, दाग धब्बों और छोटे निशानों को हटाने में मदद कर सकता है। छह। त्वचा की धुलाई करना। मुल्तानी मिट्टी त्वचा की गहरी सफाई करती है और उसे ठंडा, ताज़ा और स्वस्थ बनाए रखती है। सात। झुर्रियों को कम करना। मुल्तानी मिट्टी में मौजूद तत्व त्वचा की झुर्रियों को कम करने में मदद कर सकते हैं और त्वचा को स्थायीता प्रदान कर सकते हैं। आठ। अंग विकास को प्रोत्साहित करना। मुल्तानी मिट्टी में पाए जाने वाले पोषक तत्व त्वचा के अंगों के विकास को प्रोत्साहित कर सकते हैं और उन्हें मजबूत बना सकते हैं। ध्यान दें कि ये लाभ अलग-अलग त्वचा प्रकारों के लिए भिन्न हो सकते हैं, इसलिए यदि आप किसी नई सामग्री का उपयोग कर रहे हैं तो पहले डॉक्टर से परामर्श जरूर करें। मुल्तानी मिट्टी को बालों के लिए इस्तेमाल करने के कुछ तरीके हैं जिन्हें निम्नलिखित किया जा सकता है। एक। Multani mitti hair mask. Multani mitti को पानी के साथ मिलाकर एक पेस्ट बनाएं। इसे अपने बालों के झड़ने वाले हिस्सों पर लगाएं और 20 से 30 मिनट तक रखें। फिर बालों को गुनगुने पानी से धो लें। यह बालों को मजबूत और चमकदार बनाता है। दो। मुल्तानी मिट्टी कंडीशन। मुल्तानी मिट्टी को दही के साथ मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट बनाएं। इसे बालों में लगाएं और 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। फिर धो लें। यह बालों को मुलायम और चमकदार बनाता है और उन्हें मूल्यवान पोषण प्रदान करता है। तीन। मुल्तानी मिट्टी शैम्पू।
अपने रोजाना के शैम्पू में मुल्तानी मिट्टी का पाउडर मिलाएं। इससे बालों की मानसिकता बढ़ती है और उन्हें मजबूती देता है। चार, मुल्तानी मिट्टी hair ट्रीटमेंट। बालों को बियर के साथ मिलाकर मुल्तानी मिट्टी मास्क बनाएं और बालों में लगाएं। 30 मिनट तक रखें और फिर धो लें। यह बालों को मजबूत बनाता है और उन्हें चमकदार बनाता है। ध्यान दें कि ये उपाय व्यक्तिगत त्वचा और बालों की आवश्यकताओं के आधार पर अलग-अलग हो सकते हैं, इसलिए बेहतर होगा कि आप पहले टेस्ट करें और फिर नियमित रूप से उपयोग करें।